ये देखिए, ये मिली मुझे अभी अभी। ये विहान की होगी। ये देखो, इसमें लाइट है, ये लाइट चलती है। ये देखो, ये लाइट चलती है इसमें, ऐसे दबाओ। चल गई। ये नमकीन चावल थे, दही के साथ मैंने बनाए थे, खा भी लिए थे। और इधर आप देखोगे हम कार में बैठे हुए हैं, विहान आगे भैया की गोदी में बैठा हुआ था, पीछे मौसी जी, मम्मी और मैं बैठे हुए थे। तो अभी मम्मी भी आज तैयार हो गए थे। एक्चुअली मम्मी के साथ, मम्मी का नहीं था, हमने सोचा था कि शायद मम्मी की तबीयत इतनी है कि मम्मी शायद घर पे आराम करे, लेकिन मम्मी खुद से ही बोले, बोलते नहीं मैं भी जाऊंगी। तो फिर कहा फिर चलो मम्मी भी तैयार हो गए थे। और ये है हमारे हिसार का, हिसार के नज़दीक पड़ता है अग्रोहा, यहाँ अग्रोहा मंदिर है और ये बहुत प्यारा मंदिर है। यहाँ मैं आई थी दो साल पहले और मैं यही बात कर रही थी यहाँ पे मौसी जी के साथ। मैं बोल रही थी कि मौसी जी यहाँ ना मैं जब आई थी ना, विहान इतना छोटू सा था, इतना छोटा सा था, और मेरे मतलब बहुत उस टाइम तो लाइफ का बहुत ही बुरा टाइम था मेरी ज़िंदगी का। और आई थी मैं यहाँ पे और उस उस टाइम की कितनी यादें थी, कितना अच्छा लगा था तब आए थे। और अब तब गए आए थे या अब आए हैं, कितना टाइम हो गया। और इतना अच्छी जगह है, लेकिन फिर भी देखो अब आना हुआ। बस मन्नत मांगी थी मैंने कुछ, वो मन्नत मेरी थोड़ी सी पूरी हो गई थी, तो मैंने कहा नहीं सुख उतारनी ज़रूरी होती है, इसीलिए हम आ गए थे यहाँ पर। और ये बहुत अच्छा है। और यहाँ पे देखो मेरी मम्मी, विहान को मैं लेके आ रही थी और मम्मी और मौसी जी बैठे यहाँ बैठने का है इधर, तो मम्मी बातें कर रहे थे। तो मम्मी बोलते कि सीढ़ियों, क्योंकि ऊपर सीढ़ियाँ हैं आप देखोगे ना सामने, तो मम्मी बोलते कि मेरे से सीढ़ियों पे तो पाँव नहीं रखा जाता अभी इस टाइम। ये देखो यहाँ बैठ गए थे। तो मैं बोल, फिर किसी ने बताया कि यहाँ ना मंदिर में ही लिफ्ट भी है, अब लिफ्ट का भी अरेंजमेंट हो चुका, लेकिन फिर वही है ना कि मम्मी को ज़्यादा चल नहीं सकते अभी, इतनी थकान हो जाएगी ज़्यादा, अभी थोड़ा बहुत रिकवर करने लगे हैं और फिर एकदम से ज़्यादा हैवी भी नहीं कर होना चाहिए ना कि एकदम से ज़्यादा खुद के शरीर पे जोर डाल लें, तो इसीलिए ना देखो मम्मी यहाँ मौसी जी के साथ बैठ गए थे और हम यहाँ पे आगे मंदिर में दर्शन करने के लिए। और भगवान जी दिल से थैंक यू बोलूँगी कि भगवान जी आपने, मैंने यही बोला कि भगवान जी आप मुझे धन की कमी दे देना बट इंसानों की कमी मत देना और स्वास्थ्य की कमी मत देना, बस हेल्थ अच्छी रखो, मेरी मम्मी को स्वस्थ रखो, मेरे बच्चे को स्वस्थ रखो, बस और क्या कुछ नहीं चाहिए। और यहाँ पे ना चप्पल ना बाहर भी उतार देते हैं कुछ लोग, जैसे उनको दर्शन करना हो, अदरवाइज़ ना यहाँ अंदर ना वो है, ये देखो इधर तो सारे एक बोरी दे देते हैं, उसमें जैसे पूरे परिवार की चप्पल अंदर रख लेते हैं और बदले में हम एक टोकन दे देते हैं। और मंदिरों में ना आजकल ये चलन तो हो गया है कि मंदिरों के बाहर देखो पूजा पाठ का सामान तो पहले मिलता ही मिलता था, बट आजकल बच्चों के खिलौने भी मिलते हैं।
क्योंकि बच्चे आते हैं मंदिर में जैसे तो उनको तो क्या चाहिए होता है, खिलौने ही चाहिए होते हैं। तो ऐसा भी बहुत कुछ, जैसे की रिंग, पता नहीं क्या क्या सामान यहाँ पे मिलता है हर मंदिर में। मैं अभी गई थी ना जब गुड़गांव भी शीतला माता मंदिर, वहाँ भी यही हाल था। मतलब वहाँ भी बच्चों का इतना कुछ था खिलौने क्या। तो इधर आ देखो यहाँ पे बाहर आए थे और बाकी ना अंदर जैसे हम इस मंदिर में गुफाएँ भी हैं, लेकिन हम गुफाएँ नहीं, गुफाओं, गुफाएँ में से नहीं घूम पाए, थोड़ा गुफाएँ नहीं देखी हमने इस टाइम, क्योंकि हम थोड़ी जल्दी में आए थे, क्योंकि शाम का टाइम था और ठंड, ठंडा मौसम हो जाता है, आप समझ ही सकते हो। और फिर मम्मी का, को भी ये है ना कि एकदम से अभी जैसे हम मम्मी अंदर अंदर रहते हैं और कहीं जैसे एकदम से ठंडी हवा लग जाए, अभी कमज़ोर शरीर है उनका, धीरे धीरे रिकवर हो रहे हैं, तो खा, सर्दी खांसी जुकाम हो जाए तो दिक्कत हो जाएगी ना। इसीलिए हमने बस ये था कि बस हमें दर्शन करने हैं भगवान जी के। यहाँ पे देखो ये बहुत बड़ा हॉल था और मैंने सिर पे दुपट्टा ले लिया था। और आज आप मेरे को देखोगे मैंने अपने कानों में भी देखो, अब मैं, अब से मैंने यही सोचा कि मैं अब, अब से अब, अब अच्छे से रहा करूँगी। मैंने दो साल आप मेरी वीडियोस देखिएगा, एक कानों में मेरे कुछ नहीं था, नाक में कुछ नहीं, देखो अब आप कुछ भी नहीं, ना तैयार होना ना सब कुछ भूल चुकी थी मैं, सिर्फ टेंशन टेंशन में। जब आप ज़्यादा टेंशन डिप्रेशन लेते हो ना अपनी ज़िंदगी में, तो आप खुद का तो ध्यान भूल ही जाते हो रखना। मेरे पता है बाल हमेशा ना कंघी भी नहीं होते थे, ऐसी उलझे बालों में मार्केट में घूमती रहती थी, मतलब पता ही नहीं क्या हो रखा था। मैं कई बार सोचती हूँ कि निधि तूने अपना क्या हाल बना लिया था। और यहाँ पे मैंने बहुत अच्छा लगा, मैंने दर्शन किए यहाँ पे, बहुत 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 प्यारा मंदिर है ये, आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। तो मैंने कल कम्युनिटी में भी यही बोला कि अब से मैं ना अच्छे से रहा करूँगी। मैंने ना पहले मैं सोचती थी जब मैं यूट्यूब पे आई थी ना, मैं फिर भी देखो अच्छे से फिर भी आती थी, कभी मतलब लहंगे भी पहन लेती थी, कभी साड़ियाँ भी पहनती थी, मेरे पास जो साड़ियाँ थी मैं वियर करती थी, सूट भी थे और मैं पहन लेती थी। लेकिन फिर अब मैंने क्या किया, मैंने सब कुछ अलमारी में रख लिया। मेरे पास ना इतने अच्छे अच्छे अनस्टिच सूट है जो सिलवाए भी नहीं, लेकिन वो तो छोड़ो, जो सिलवाए हुए सूट है मैंने वो भी नहीं पहने, ऐसे कैसे रखा रखा भी कपड़ा ख़राब हो जाता है। तो इसीलिए, और मान लो मेरे पास ये झुमके थे गोल्ड के, ये इनको रख के रखा रखा क्या बनेगा, पहन लूँ, पहनने से क्या है, पहनना चाहिए ना, अगर कुछ है तो पहन ही लेना चाहिए। तो मैं बिंदी लगाना चाह रही थी आज, मैंने सोचा था आज मैं जब तैयार हुई थी ना कि मैं अपने माथे पे एक छोटी सी बिंदी लगाऊंगी, लेकिन मेरे पास थी ही नहीं, मेरे को पता ही नहीं मेरे पत्ते कहाँ गए बिंदियों के। मेरे पास दो तीन थे, एक, एक पत्ता था वो मैं मम्मी के लिए लाई थी, वो बहुत मोटा मोटा बिंदी का पत्ता था, वो मुझे, मेरे को बिल्कुल छोटी बिंदी अच्छी लगती है, मेरे माथे पे बड़ी बड़ी इतनी अच्छी नहीं लगती बिंदी। तो एक काली बिंदी का चलन है आजकल, काली बिंदी बहुत सुंदर लगती है, जैसे हरी बिंदी भी आजकल जैसे कलरफुल, मतलब बिना डिज़ाइन की सिंपल प्लेन बिंदी आती है अलग अलग कलर्स की, वो बिंदी बहुत प्यारी लगती है, छोटी छोटी बिंदी लगाओ बहुत ही सुंदर लगती है। और मेरे पास ना ये देखिए, यहाँ पे आप पहले तो दर्शन कर लीजिए, देख लीजिए, यहाँ पर ना पूरा ये जैसे बंसल, ये इस तरीके से जैसे जैसे बनियों में होता है ना, वो सबका मतलब इस तरीके से यहाँ पे बना रखा था। <laughs> तो अच्छा लग रहा था, बहुत ही प्यारा था ये तो अच्छा लग रहा था। मैं ये कह रही थी कि मेरे पास ना मेकअप का सामान ना अगस्त, पिछले साल अगस्त में मुझे काम मिलता था। पिछले से पिछले साल मैंने एक साल काम किया था तो उस टाइम मैं अपना मेकअप वगैरह का सामान मंगवा लिया करती थी और मेकअप का सामान तो दो दो साल एक्सपायर नहीं होता। तो मेरे पास काफ़ी हो गया था इकट्ठा और उसके बाद एक साल मेरे पास अभी अभी तक उसके बाद पिछले साल अगस्त से अभी का देख लो दिसंबर नवंबर आ गया है, पिछले डेढ़ साल ही हो जाएगा, मेरे पास काम नहीं है वो वाला जो पहले मिलता था। तो उस वहाँ से ना मैं काम मिलता था तो मैं अपना मेकअप का सामान मंगवा लेती थी। और ये देखिए पहले तो आप कितना सुंदर है ना, यहाँ पे फ्लोर भी बहुत सुंदर है और ऊपर की छत भी बहुत ही सुंदर है। तो ये यही दिखा रही थी मैं, देखो गर्ग गोयल इस तरीके से पूरा बनाया हुआ है। ये ना गर्ग गोयल, ये सिंगल मित्तल, ये ना बनियों में बनियों की वो होते हैं आगे कहते हैं ना, जो भी बोलते हैं मुझे इतना पता नहीं, वर्ग बोलते हैं। जैसे पंडितों में होते हैं ना, जैसे पंडित भी अलग अलग उसके होते हैं, जैसे कोई भारद्वाज होता है, कोई आ, कोई शर्मा लगाता है पीछे, कोई तिवारी लगाता है, इस तरीके से ये बनियों में होता है जो ये यहाँ पे लिखा हुआ है। तो मैं यही कह रही थी कि ना मैं ना अपना जैसे मेकअप का मेरा सारा सामान लगभग लगभग ख़त्म हो ही गया, बट अभी मैं मेरे पास थोड़ा बहुत बचा हुआ है, यही मैं बता रही थी। तो ये देखिए यहाँ पे आप लोग भी दर्शन कर लीजिए, कितना सुंदर लग रहा था, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और विहान इतना ज़्यादा खुश था ना, मतलब विहान ने तो ना भैया की उंगली पकड़ के उन्हीं के साथ घूम मतलब अच्छे से घूमे जा रहा था और अब बहुत अच्छा लग रहा था। उसके बाद विहान को भैया ने खिलौने भी दिलवाए थे उसकी पसंद के, उन दुकान पे ले जाके उसको एक चश्मा भी दिलवाया है, अभी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी। इतना सुंदर लग रहा था मेरा विहान चश्मा वो वाला पहन के। और ये देखो ये खिलौना था, जिराफ दिलवाया था इस तरीके से। और ये चश्मा, ये चश्मा तो बहुत ही जच रहा था मेरे विहान पे, बिल्कुल ना इसके पापा जैसा लग रहा था, क्योंकि मेरे हस्बैंड का ना चश्मों की आपको पता है दुकान पे काम करते थे वो, फ्लिप फ्लिपकार्ट नहीं सॉरी लेंस कार्ट पे। तो लेंस कार्ट पे वो ना ऐसी चश्मा मतलब कई बार उन्होंने जैसे पहले उससे पहले जिस दुकान पे काम करते थे ना तो उनके पास बहुत चश्मों का कलेक्शन था मेरे हस्बैंड के पास, कम से कम आठ दस अच्छे अच्छे रेबन के जैसे भी अच्छी अच्छी ब्रांड्स के कलेक्शन थे, क्योंकि उनको तो सस्ते ही मिल जाते थे, जैसे थोड़ा सा डिस्काउंट मिल जाता था तो वो पहनते थे ना। तो सेम टू सेम ऐसा मेरे हस्बैंड के पास भी था ये वाला गोगल्स जो मेरे सनी ने विहान ने पहना है, और बहुत अच्छा लग रहा था। और ये देखिए जी, चलिए आज तो मैंने भी मेकअप तो कुछ नहीं किया, बस थोड़ा सा काजल लगा लिया था आइज़ में और थोड़ा सा लिप शेड लगाया हुआ है मैंने, बट बहुत लाइट है। तो इधर ये पेड़ों पे भी इस तरीके से कुछ कुछ <laughs> बन रहा था। तो आपको भी मैं ये बोलती हूँ कि अगर आप कभी हिसार आओ ना तो आपको अग्रोहा मंदिर तो आना ही आना है। रास्ते में जब टोल आया था वहाँ पे एक तिरुपति बालाजी का भी एक मंदिर अभी बन रहा है, वो अंडर कंस्ट्रक्शन था, थोड़ा सा थोड़ा सा तैयार हो चुका था। पर हम यहाँ से ना, हमें एक और था कि हम वहाँ भी जाएँ, लेकिन फिर आते हुए बहुत जल्दी हो गई थी। हम यहाँ पर भी पूरा मंदिर मैं आपको नहीं दिखा पाई क्योंकि हमें जल्दी ही निकलना पड़ा था, वरना यहाँ पे तो कैफेटेरिया भी है, बैठने का अरेंजमेंट भी था, यहाँ पे बहुत कुछ है। लेकिन क्या है ना कि ना हमें देखना था कि मम्मी का कहीं ना, मम्मी को मतलब ये था कि हमने यही सोचा था कि हम ना ज़्यादा देर नहीं रुकेंगे, बस दर्शन करके वापस आ जाएंगे, क्योंकि मम्मी को भी देखना है। और अगर मान लो हम चले भी जाते और मतलब मम्मी को घर पे छोड़ जाते तब भी यही रहता कि हाँ मम्मी को फिर देखना है, मम्मी को अकेला तो नहीं छोड़ते, फिर मौसी जी या मेरे में से कोई एक रुकता, लेकिन मेरा तो जाना ज़रूरी था। और ये देखिए यहाँ पे ना हनुमान जी की बहुत बड़ी मूर्ति है, ये बहुत बड़ी है, हम तो बिल्कुल कीड़ी के बराबर लगेंगे, ये इतनी बड़ी है। अब आपको मैं दिखाऊंगी, यहाँ नीचे पार्क में लोग बैठे हैं ना, तो हम तो बिल्कुल छोटे छोटे लगते हैं। सेम ऐसा ही कुछ I think Delhi में भी है ना, दिल्ली का भी है। तो ये जगह बहुत ही बढ़िया है। यहाँ अग्रोहा मंदिर चलो मेरा अच्छा लगा मुझे, आई मैं और भैया और मौसी जी और के साथ टाइम स्पेंड करके तो सच में इतना अच्छा लगा ना, ऐसा लगता है क्योंकि देखो परिवार और रिश्तेदारी ऐसी ही बनती है, ऐसे ही अच्छा लगता है जब साथ में बैठते हैं, उठते हैं और मिलते रहते हैं। अगर हम मिलेंगे नहीं तो फिर तो क्या फ़ायदा है। तो अभी ज़्यादा ना सही साल में एक या दो बार भी मिल लेते हैं तो अपनापन लगा रहता है। बाकी आजकल टेक्नोलॉजी का ज़माना है, फ़ोन पे बात तो हर दूसरे दिन हो ही जाती है अपनी फैमिली में, परिवार में। तो चलिए अब यहाँ से जाने का हमारा टाइम आ गया है। ये पार्किंग एरिया था यहाँ का। उसके बाद घर आए तो देखो हमारे भैया क्या लेकर आए विहान के लिए, पूरा डब्बा उठा लाए ये चोको पाई का, क्योंकि उन्होंने देखा था कि विहान को ये पसंद है। तो ये इसमें से मैंने भी खा ली थी, विहान ने भी एक खाई थी, मैंने भी खाई थी। रात को मैंने कहा चलो मैं भी एक ले लेती हूँ। तो एग्जैक्टली अब मेरा सत्तर किलो वज़न हो चुका है और अब मैं मंडे से अपना डाइटिंग प्लान शुरू करूँगी। अब मैं नहीं खाऊंगी कल मंडे से, अपना थोड़ा ध्यान रखूँगी। और ये देखो फिर रात को मैंने ये रायता था, बहुत ही टेस्टी आलू का रायता था, मैंने ये खाया था। गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सभी। नेक्स्ट डे आ चुका है और अब से मैं बहुत अच्छे से रहा करूँगी। और ये देखो मैं वही बात कर रही थी, अभी मैंने लिप शेड लगा रखा है पर मेरे पास ना तीन चार ही लिप लिप ग्लोस ये लिपस्टिक बची हैं, और वो भी कौन सी जो लाइट लाइट कलर नहीं होते, जो बिल्कुल ही न्यूड शेड होते हैं, जैसे ब्राउन के ही, जैसे ब्राउन वाले ही, जैसे जो लिप्स पे लगाओ तब भी पता नहीं चलता आपने लिपस्टिक लगाई है, बस वही बचे हुए हैं। जैसे जो कलरफुल वाले होते हैं ना, जैसे पिंक हो गया, रेड हो गया, या और भी डिफरेंट कलर्स, वो सारे मेरे ख़त्म हो गए क्योंकि मैं वही ज़्यादा यूज़ करती थी, ये वाले मैं कम लगाती थी, तो ये बचे रह गए। कुछ मेरे विहान ने ख़राब कर दिए मेरे लिपस्टिक्स वगैरह, आपको पता है बच्चा चला देता है, तो उसकी वजह से ना अब <laughs> क्या बोलूँ मैं, अब पूरा कलेक्शन मेरा ख़त्म हो रखा है बिल्कुल ही, लाऊँगी। और ये देखिए जी, अब मैंने पहन के रख ही लिए, मैंने परमानेंट ही रख ली हैं। बाकी ये भी मेरे को ना थोड़ा सा मेरे कानों को जैसे कहते हैं ना सोना भी, मेरे को बालियाँ खरीदूंगी, मैंने बालियाँ लेने की मेरे मन में है। जैसे ही कभी मेरे पास पैसे इकट्ठे होंगे ना, फालतू होंगे, तो मैं एक ना परमानेंट पहन के रखा करूंगी। फिर मैं बालियाँ, वो छोटी बाली नहीं, क्योंकि मेरे हस्बैंड बोलते थे जब इस दुनिया में थे, बोलते थे कि ना निधि मैं ना तेरे को बालियां गिफ्ट करना चाहता हूँ, मैं तेरे लिए बालियां खरीदूंगा गोल्ड की। वो बोल, मैंने कहा, मैं फिर खुद से ही बोले इतनी बड़ी बड़ी लूंगा लाऊंगा। ऐसे एक दिन बैठे बोल रहे थे जब मैं प्रेग्नेंट थी, क्योंकि वो उनको वो बोलते थे अच्छी लगेगी तेरे पे, जैसे बड़ी बालियां नहीं होती जो अच्छी बड़ी साइज की, वो भी गोल्ड में, वो खरीदना चाहते थे। तो कई बार मैं सोचती हूँ कि मैं वही खरीदूँ। और मेरा नाक का छेद भी मुझे डर लगता है, अभी तो खुला है, कहीं बंद ना हो जाए, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया कि लगाया नहीं है, कुछ डाला नहीं उस दिन के बाद, टाइम नहीं मिला। देखती हूँ कुछ ना कुछ, वरना पहन नहीं लूँगी इसमें, वरना सींक वगैरह लगा दूंगी थोड़ा टाइम के लिए कि छेद बंद ना हो ताकि। और आज देखो मैंने ना ये नहीं निकाली है घर, मतलब अंदर से ही निकाली है। ये कलर मुझे कितना क्यूट है ना, प्यारा सा, मुझे बहुत प्यारी लगती है कलर इसका, बेबी पिंक है। और देखिए काम ना आता हो ना तो कह लो यार, आप मुझे कुछ भी बोल लो, मेरा भी नुकसान होता है। अब मैंने ना अभी, मेरे को ना पिछले साल जब काम मिला करता था ना, पिछली सर्दियों में, हाँ पिछली सर्दियों में मेरे को क्लोविया से मिला था एक बहुत ही प्यारा सा नाइट सूट, वो पिंक कलर का, जो मैंने अभी रिसेंटली पहना भी था ना एक वीडियो में, वो पूरा ना उस पर किसी और कपड़े का <laughs> रंग लग गया। मुझे इतना बुरा लगा, मैंने कहा ये कैसे लग गया, और समझ भी नहीं आया लगा कैसे। मैंने तो धोने से पहले ही लग गया वो कलर, पता नहीं क्या लगा, मुझे यही नहीं समझ में आया कि कुछ पता नहीं क्या लगा, दो तीन कपड़ों के लग गया, पता नहीं। वो तो धोया भी मैंने फर्स्ट टाइम है, और धोने से पहले ही देखा उस पर कुछ लग गया, और वो निकला भी नहीं अब धोने के बाद। बट अब फेंकूंगी तो नहीं, वो बहुत प्यारा था, सब तारीफ कर रहे थे, बट वही है ना, हो गया ख़राब, <laughs> क्या कर सकते हैं। और बट ये वाला बहुत ही अच्छा है, देखो ना पिंक कलर, कितना प्यारा कलर है इसका, बेबी पिंक, लाइट लाइट सा कलर है। और अभी मेरी मौसी जी नीचे हैं, वो सब्जी बना रहे हैं। मम्मी ने ना बोलती नहीं तू बना, एक्चुअली क्या होता है ना, मम्मी को ना मौसी जी के हाथ का खाना बहुत अच्छा पसंद आता है। तो मम्मी आज आए, अब ये थे ना तो रखा हुआ है इतना कुछ खाने में, फिर भी मम्मी बोलती नहीं बना दे, थोड़ी सी ये सब्जी बना दे। तो मम्मी मौसी जी को तो मम्मी मौसी जी नहीं बनाया। अभी सुबह मम्मी के लिए पराठा भी मम्मी ने खा लेंगे, बोलते अभी चाय पी थी मम्मी ने, बिस्किट खाए थे सुबह, तो नाश्ते में यही खाते हैं। और मैं भी अभी बस सोचा वीडियो की एडिटिंग कर लूँ, आप लोगों से बात कर लूँ। आज विहान की स्कूल की छुट्टी करवा दी, वैसे आज मंडे है, आज से बस मैं अपनी ज़िंदगी ना अच्छे से पॉजिटिवली जीऊँगी और हिम्मत के साथ रहूँगी, हिम्मत से चलना है अब मुझे।
स्ट्रॉन्ग बनना है। और अब ना मेरे को वो ये नहीं परवाह करनी कि ना लोग क्या बोलते हैं, तेरे को जैसा अच्छा लगता है अपनी लाइफ को अच्छे से जी, बहुत अच्छे से जी निधि। और अपने आप से प्यार करना सीख सबसे पहले तो, अपनी अपनी वैल्यू कर। तूने तो अपनी वैल्यू बिल्कुल ही अपनी नज़रों में ऐसे कर रखी है ना, अच्छे से रहना ना ढंग से रहना। आप लोग ही कमेंट करते रहते हो। मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं टेंशन्स में बहुत ज़्यादा थी लास्ट कुछ टाइम में और वो चीज़ें दिखती थी, बट अब नहीं। अब मैं थोड़ा सा अपने अच्छे से अच्छे बन के आया करूँगी वीडियोस में भी, और वैसे भी अच्छे अच्छे कपड़े पहना करूँगी, अच्छे से खुद को तैयार रखा करूँगी बिल्कुल अच्छे से। और अपने आप से कहते हैं ना प्यार करना बहुत ज़रूरी है, वो प्यार मैं अब अपने आप से करूँगी। और ठीक है जी, मैं ना एक्चुअली देखिए विहान की छुट्टी आज इसीलिए करवाई ताकि मौसी जी उनके साथ अच्छे से टाइम स्पेंड कर लें, उनको भी अच्छा लगे, क्योंकि आज मेरी मौसी जी फिर कह रहे तो रहे हैं कि आज जा रहे हैं वो फिर। और ठीक है जी, चलिए बहुत बातें तो आप लोगों से करनी है, बट एक बार थोड़ा नीचे चली जाऊँ मैं। और lots of love, thank you. और ज़िंदगी की नई शुरुआत करी है मैंने आज से। अब ज़िंदगी में कभी भी उदास नहीं रहूँगी, टेंशन्स नहीं लूँगी, खुश रहूँगी और लाइफ को पॉजिटिवली लेकर चलूँगी। Bye bye, take care, lots of love.